Hello friends, good evening. कैसे हैं आप लोग? So welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूँ जो आपके fitness के लिए बहुत ज़रूरी हैं। सो, जब भी आप workout करना चाहें, workout स्टार्ट करने जाते हैं, तो उससे पहले ये चीज़ें आपके हमेशा ख्याल में रहें। सो, ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्होंने पहले कभी workout नहीं किया। सो, वो लोग भी फॉलो कर सकते हैं जो पहले किसी को workout करवा रहे हैं या खुद कर रहे हैं। सो फर्स्ट थिंग है जो आपको हमेशा अपने ख्याल में रखनी चाहिए वो है आपकी एज। सो workout स्टार्ट करने के लिए कोई एज फिक्स तो नहीं है, बट फिर भी अगर आप जितना जल्दी 14-15 साल की एज में अगर आप workout स्टार्ट करें तो सेफ़ है।
अगर आपकी एज 50 प्लस है देन आपको कुछ और चीज़ों का भी ख्याल रखना पड़ेगा। सो, वो अगली चीज़ क्या है? health हिस्ट्री। अगर आपकी एज 45, 50 इससे अब चली गई है, तब आपको अपनी health हिस्ट्री के बारे में डेफिनेटली बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। आपको कोई बीपी इशू नहीं होना चाहिए, आपका कोई health रिलेटेड इशू जिसके लिए आप कोई मेडिकेशन खा रहे हो जो डॉक्टर ने आपको रोक रखा हो workout के लिए। आपको कोई हार्ट इशू नहीं होना चाहिए, बिना कुछ किए आपकी सांस नहीं फूलनी चाहिए, घबराहट होना, सांस में तकलीफ़ होना, workout करते टाइम या कभी workout बिना करते टाइम थोड़ा सा चल के ही थक जाना, तब ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। और अगर ऐसे सिम्टम्स आप फील कर रहे हैं देन आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए और डॉक्टर से ही सारे टेस्ट अपने बॉडी के सारे नॉर्मल चेकअप करवा के तभी उनकी डॉक्टर की रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग ही आपको workout करना चाहिए। सो, इसके बाद अगली जो चीज़ सबसे ज़रूरी आपको ख्याल में रखनी होगी वो है आपकी एक्टिविटी लेवल। सो मान लो आपने पहले कभी workout किया ही नहीं, सो आपकी जॉब भी सो ऐसी थी आप पूरा दिन बैठे ही रहे, ऑफिस में बैठने का ही काम था, या आप सिर्फ हाउस वाइफ थे, घर के काम ही किए, सो बाहर की कोई भी एक्टिविटी नहीं थी। सो अब आपने किसी के पीछे लग के या किसी को देख के workout करना स्टार्ट कर दिया और एकदम से आपने इंटेंस workout करना स्टार्ट कर दिया।
आप उस जल्दबाजी के चक्कर में पक्का अपने health के साथ कोई ना कोई कॉम्प्रोमाइज़ करोगे और हो सकता है कोई आपको injury आ जाए। सो लॉन्ग टर्म के लिए, lifetime के लिए आपके अंदर एक डर बैठ जाएगा। सो आप workout से दूर जाने की कोशिश करोगे।
सो, पहले आप अपनी एक्टिविटी को थोड़ा बढ़ाना शुरू कीजिए, जैसे मॉर्निंग में वॉक पे चले गए, डॉग के साथ घूमने चले गए, इवनिंग में कोई गेम खेल ली, बच्चों के साथ खेलना शुरू कर दिया। सो, ऐसे क्या होगा, आपकी बॉडी धीरे धीरे उस एक्टिविटी के यूज टू होगी और धीरे धीरे आप workout की और अपनी एक्टिविटी की इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो। सो गाइज, अगर आपके एज सही है, आपकी health हिस्ट्री बिल्कुल ओके है, आपकी एक्टिविटी लेवल बिल्कुल सही है, देन उसके बाद वो आपको जो workout शुरू करने से पहले सबसे ज़रूरी चीज़ जो आपको याद रखनी होगी वो आपका पोस्चर।
मान लो आपके शोल्डर राउंडेड है तो शोल्डर राउंडेड होते हैं आपकी चेस्ट मसल टाइट होने से। सो, आप gym में जाएंगे या workout स्टार्ट करेंगे, सो फर्स्ट workout हमें हमेशा याद रहता है पुशअप करना। तो पुशअप करने से हमारे चेस्ट और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और हमारे शोल्डर और ज़्यादा राउंडेड हो जाएंगे और उसके ऑपोजिट जो मसल हैं, बैक के मसल हैं, वो वीक रह जाएंगे। सो, आपका राउंडेड शोल्डर वाला जो पोस्चर है वो लॉन्ग टर्म के लिए आपको और ज़्यादा इम्पैक्ट करने वाला है। और अदर मसल, आपका बैक का इशू, मान लो आपने पेट कम करने के लिए हमें सबसे पहले जो याद आता है वो है आपके एब्स का workout. सो आप बिना कुछ देखे समझे आप सीधा एब्स का workout करना स्टार्ट करेंगे तो वो आपके बैक को हर्ट करना शुरू कर देंगे। सो धीरे धीरे ये कंडीशन और ख़राब हो जाएगी, तो आप लॉन्ग टर्म करने की बजाय जल्दी क्विट कर लोगे workout से।
सो गाइज़, ओवरऑल मेरा ये वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही था, आप सिर्फ सिक्स पैक को या वेट कम करने को छोड़ के एक ओवरऑल fitness पे और सेफ़ एंड इफ़ेक्टिव workout को फर्स्ट प्रेफरेंस दें। तो ये मेरी जो कुछ tips हैं, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो आप डेफिनेटली एक पॉजिटिव एक्सपीरियंस गेन करेंगे और लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छी health पाएंगे।
तो गाइज़, अगर आप लोगों को मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलना। सो, अगर आप लोगों को कोई भी health रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में आप पक्का डालना, सो हो सके मैं आपकी हेल्प कर सकूं। इस अगली वीडियो के लिए अपडेट रहने के लिए so please subscribe my channel and press bell icon.